तेरह सितंबर को मैंने मॉर्निंग ग्लोरी की एक छोटी सी कटिंग लगाई थी, उसी की रिजल्ट देखिए। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. तो जो तेरह सितंबर को मैंने कटिंग लगाई थी, उसमें नाइट के टाइम में ये कली बनती देखी मैंने, तो सोचा कि ये वीडियो आपके साथ ज़रूर शेयर करना चाहिए। इस टाइम मॉर्निंग ग्लोरी को आप आराम से अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। इसकी बहुत खूबसूरत सी ब्लूमिंग होती है। अपने नाम के हिसाब से मॉर्निंग ग्लोरी सुबह मॉर्निंग में ही पाँच या छः बजे से खिलना शुरू हो जाती है और ये सात आठ बजे तक अच्छे से ब्लूम हो जाती है। तो रेनी सीज़न में आप कटिंग से आराम से बहुत सारे प्लांट बना सकते हैं। अभी भी मार्च में थोड़ी सी कटिंग लगा सकते हैं, लेकिन चांसेस ज़रा कम रहते हैं। रेनी सीज़न के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। तो ये चल रहा है स्प्रिंग सीज़न, यानी कि 28 मार्च है आज और मार्च भी जाने ही वाला है। लेकिन विद प्रूफ मैं आपको रिजल्ट्स दिखा रही हूँ। update देना भी बहुत ज़रूरी होता है प्लांट्स की कि जो कटिंग मैंने लगाई वो ग्रो हुई या ब्लूमिंग की या नहीं की। अब बात कर लेते हैं मॉर्निंग ग्लोरी की केयर की कि आपको क्या करना है कि ये प्लांट आपके पास अच्छे से ब्लूमिंग करे। तो आप इसको दो सीज़न में ग्रो कर सकते हैं, अभी मार्च में यानी कि स्प्रिंग सीज़न में, दूसरा मानसून में यानी कि बरसात में। देखिए इसमें काफ़ी सारी कली बन रही है और इसको बुशी बनाने के लिए आपको इसकी टिप को थोड़ा-थोड़ा सा तोड़ते रहना चाहिए। और इसको रखने के लिए ऐसी जगह आपको चुननी है यहाँ पर थोड़ी सी मॉर्निंग की और इवनिंग की इसको सनलाइट मिल जाए। बहुत ज़्यादा धूप में ये बर्दाश्त नहीं कर पाता है पौधा और मुरझा जाता है। तो लोकेशन आप देख सकते हैं, मैंने इसको कटिंग लगाने के बाद, क्योंकि सर्दियाँ शुरू हो गई थी, ये डॉर्मेंसी में चला गया था, तो कटिंग बहुत स्लो ग्रो की, लेकिन फिर मैंने इनके पेड़ों की छाँव में ही रखा हुआ था और धीरे-धीरे थोड़ा-थोड़ा सा जब कटिंग लग गई, जड़ें बन गई, तो मैं इसको प्रून कर देती थी। अभी तक मैं इसको प्रून ही करती हूँ क्योंकि प्लांट बुशी नहीं होगा तो ज़्यादा फूल नहीं आएंगे। जब थोड़ी-थोड़ी सी टहनियाँ आप नीचे की कट कर देते हैं तो इसमें आसपास काफ़ी सारी टहनियाँ निकल आती हैं। इसी से प्लांट घना हो जाता है और टिप पर थोड़ा सा कट कर देंगे तो वहाँ से भी न्यू न्यू शूट्स आएंगे और यहाँ से न्यू शूट पर ही कलियाँ बनती हैं। तो आपको प्रूनिंग और कटिंग, सॉफ्ट कटिंग इसकी करना बहुत ज़रूरी होता है। हार्ड प्रूनिंग तो करने का सवाल ही नहीं, क्योंकि इसमें तो महीन महीन सी टहनियाँ होती हैं और ये आसपास के प्लांट को इस तरह से लपेटे में लेती हैं। इसी तरह ये चढ़ती हैं दीवार पर। लेकिन आप गमले में भी इसको सपोर्ट दे सकते हैं। इसके किनारे किनारे स्टिक लगा दीजिए और कोई रस्सी बांध दीजिए जिस पर चढ़ेगा। मुझे तो ये लुक बहुत अच्छा लग रहा था, प्लांट पर चढ़ा हुआ। तो ये पॉइंसेटिया पर सदाबहार पर खुद ही चढ़ रहा है, तो मुझे खूबसूरत लग रहा है। और ये जब ट्रेल करता है इस तरह से तो बहुत ही प्यारा लगता है। हाँ, ट्रेल करने के लिए इसको हैंगिंग बास्केट में नहीं लगा सकते हैं क्योंकि इसकी वाइन की हाइट बहुत ज़्यादा होती है। पहले मैंने ऊपर उसको टेरेस पर लगाया हुआ था, लास्ट ईयर तो बहुत ज़्यादा ब्लूम किया था ये। साइड में देखिए मैंने इसकी पिक ये शेयर की है ना, बस इसी तरह से भर भर के फूल आते हैं इसमें।
कटिंग जब मैंने इस प्लांटर में लगाई थी तब इसमें मैंने जो भी फर्टिलाइज़र मिट्टी के अंदर ऐड किया हुआ था बस तभी से इसमें पड़ा है। उसके अलावा ऑर्गेनिकली मैं इसमें आ, देती रहती हूँ अपने बनाना पील का फर्टिलाइज़र और जो है जितने भी मैं लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाती हूँ वो उसमें देती हूँ। तो तब से मैंने इसमें कोई फर्टिलाइज़र नहीं दिया था, इसीलिए इसमें इस टाइम में गोट मैन्योर का थोड़ा सा एक मुट्ठी के करीब ये मैन्योर ऐड कर रही हूँ। और फिर इसके बाद आप इसको नाइट्रोजन के अलावा, नाइट्रोजन ज़्यादा नहीं देना, उससे खाली प्लांट ग्रो करता है, लेकिन आपको अच्छे से फूल चाहिए तो इसमें आपको पोटाश और फास्फोरस रिच फर्टिलाइज़र देना पड़ेगा। अगर आप बोन मिल देना चाहते हैं तो दीजिए, और नहीं तो बनाना पील का फर्टिलाइज़र आप इसमें ऐड कीजिए। ये फूल ज़बरदस्त लाता है और यही फर्टिलाइज़र इसको पसंद भी होता है। वाटरिंग अगर आपको बताएं तो इसको नमी बहुत पसंद है। ये देखिए, मैं बनाना पील का फर्टिलाइज़र केले के छिलकों को हमेशा भिगो कर रखती हूँ और ये सूखा सा भी हो जाता है, लेकिन जब मुझे यूज़ करना होता है तो थोड़ा सा इसमें से लिक्विड लेती हूँ और एक बाल्टी में डाल देती हूँ और फिर थोड़ा थोड़ा सा सारे ऐसे प्लांट्स को देती हूँ जो ब्लूमिंग कर रहे होते हैं या जिसमें फ्रूटिंग शुरू हो चुकी होती है। और ख़ासकर गर्मियों में तो लिक्विड फर्टिलाइज़र देना ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आप वर्मी कंपोस्ट या गोट मेन्योर या काउ डंग कंपोस्ट दे रहे हैं तो आपको उसको लिक्विड फॉर्म में देना चाहिए। मंथली दीजिए या पंद्रह दिन में दीजिए। देखिए कितनी प्यारी ब्लूमिंग होती है इस तरह की खाद से। और आपको जब प्लांट की ग्रोथ चाहिए हो तभी आप नाइट्रोजन रिच खाद दीजिए, वरना गलती ना कीजिए, इसमें नाइट्रोजन रिच खाद नहीं दीजिए। और ऐसी गर्मी में तो ये खाद जो है, गोबर खाद वगैरह गर्म होती हैं तो नुकसान भी करती हैं। उसको रखने के लिए हमेशा ऐसी जगह चुनिए जहाँ पर ठंडक रहती हो, ह्यूमिडिटी बनी रहती हो। बस देखिए हम आपको ऐसी जगह दिखा रहे हैं। यहाँ टीन शेड पड़ा हुआ है, इतनी ऊंची सी वॉल है और जैसे ही एक डेढ़ बजेगा वैसे ही यहाँ पर शेड पड़ने लगेगा, तो सिर्फ गर्मी होगी माहौल की और यहाँ पर धूप बिल्कुल नहीं आएगी। कभी-कभी इस पर पेस्ट का अटैक होता है तो आप माइल्ड सोप वाटर का यूज़ कीजिए या नीम ऑयल का यूज़ कीजिए हल्का हल्का। कुछ टाइम तक ये ब्लूम करेगा, जून जुलाई की ज़्यादा गर्मी होगी तब ये ब्लूमिंग रोक देगा और फिर ये रेनी सीज़न में अपनी ब्लूमिंग शुरू करेगा। तो फ्रेंड्स, ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, ये प्लांट कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस प्लांट को ऐड ज़रूर कीजिएगा। बहुत खूबसूरत सी ये वाइन होती है और आपको बीस तीस रुपये में ये वाइन छोटी सी मिल जाएगी। एक लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।